हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, आप लोगों के लिए लगातार साइंस और मैथमेटिक्स की क्लासेस लेकर के आता हूं। इसी बीच आप लोगों को पता होगा कि CET 12th level का जो एग्जाम है वो आपका अक्टूबर में होने वाला है। तो आप सभी लोगों के लिए साइंस की RevisionSeries लाई जा रही है, जिसके अंतर्गत हम टॉपिक वाइज पूरा रिवीजन करने वाले हैं। साथ ही साथ इन टॉपिक से आए हुए जो एमसीक्यूज हैं, जो आपके प्रीवियस ईयर के एग्जाम में आ चुके हैं, वो सभी क्वेश्चंस मैं लेकर के आया हूं। तो आज हम सबसे पहले तो एक बार पूरा का पूरा टॉपिक जो है हमने पढ़ा है, उस टॉपिक को पूरा रिवीजन करेंगे और उसके बाद में उस टॉपिक से रिलेटेड जो एमसीक्यू आए हैं वो हम करेंगे, ताकि हमारे हर प्रकार से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। ठीक है, देखिएगा, भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन, फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस पहला टॉपिक है हमारा, जिसके अंदर आपको पता होगा कि भौतिक गुणों में परिवर्तन आने से तत्व और मिश्रण बनते हैं और रासायनिक गुणों में परिवर्तन होता है, यौगिक बनता है। ठीक है, ये चीजें आपको बहुत अच्छे से मैंने समझा रखी है, अब ये याद रखना। अब देखिए, सबसे पहले बात करते हैं तत्व क्या होता है। तो तत्व का मतलब होता है एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर के जो बना हुआ पदार्थ है, एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना हुआ जो आपका पदार्थ है उसे हम तत्व कहते हैं। जैसे कि H2 hydrogen, O2 oxygen, N2 nitrogen, C carbon, Ag silver, Au gold, Zn zinc, Cu copper, Hg mercury, Cl chlorine। ठीक है, फिर आता है यौगिक। तो दो या दो से अधिक अगर हमारे तत्व, यानी जो ये ऊपर वाले तत्व है, ये दो या दो से अधिक तत्व मिल लेंगे, वो भी एक निश्चित अनुपात में, यानी डेफिनेट रेशियो के अंदर जब मिलेंगे तो रासायनिक संयोग से बना हुआ जो पदार्थ है वो आपका यौगिक कहलाता है। क्या कहलाता है? यौगिक कहलाता है। ठीक है, इसमें सदैव क्रियाकारक के गुणधर्म समाप्त हो जाते हैं, वह नए गुणधर्म जो है हमें देखने को मिलते हैं। यानी इसके अंदर क्या होगा कि अगर मान लो कोई भी दो क्रियाकारक है, जैसे कार्बन और ऑक्सीजन, ये एग्जाम्पल कई बार एग्जाम में आ चुका है। और आपको बता दूं, अभी जो स्टेनोग्राफर का एग्जाम हुआ, उस स्टेनोग्राफर के एग्जाम में भी इस टॉपिक से एक क्वेश्चन आया है। तो जब हमारे पास कार्बन और ऑक्सीजन आपको दिख रहा है, ये रहा ऑक्सीजन तत्व, ये रहा कार्बन तत्व, तो ये दोनों तत्व जब मिलते हैं तो बनता है कार्बन डाइऑक्साइड। और कार्बन डाइऑक्साइड आपको पता होगा क्या करता है। ठीक है, ये पूरी रिएक्शन अभी आगे आ रही है, चिंता की बात नहीं है। देखिए ये रिएक्शन क्या कह रही है, कि हमारे पास कार्बन है और ऑक्सीजन है, हमने मिला दिया, कार्बन डाइऑक्साइड बना दिया हमने। आपको पता होगा कि ऑक्सीजन जो है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जल्दी से बोलेंगे, ऑक्सीजन क्या करता है? ऑक्सीजन आग बुझाने का कार्य करता है। ऑक्सीजन क्या करता है? आग बुझाने का कार्य करता है। लेकिन कार्बन, सॉरी, आग लगाने का कार्य करता है ऑक्सीजन। लेकिन जब कार्बन और ऑक्सीजन मिले तो एक नया जो आपका यौगिक बना कार्बन डाइऑक्साइड, वो कार्बन डाइऑक्साइड क्या करता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या करेगा? कार्बन डाइऑक्साइड आग बुझाने का काम करेगा। तो आप देख रहे हैं कि एक तत्व था जो आपके आग लगाने में, जलाने में सहायक था, लेकिन जैसे ही वो कार्बन के साथ मिला और नया यौगिक आया तो वो एक अग्निशामक तो आपका यौगिक आ गया, यानी आग बुझाने का काम करने वाला आ गया। तो हमने देखा कि यौगिक के अंदर दो या दो से अधिक तत्व मिलकर के एक निश्चित अनुपात में नया पदार्थ बनाएंगे, उसे अपन यौगिक कह देंगे। और जब नया पदार्थ बनेगा तो उसके गुणधर्म जो है कारकों से, जो क्रिया कारक थे जिनसे मिलकर बना है उनसे अलग होंगे। ठीक, जैसे एक और देखो, एक है हमारे पास में हाइड्रोजन, एक है हमारे पास में ऑक्सीजन। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिले तो बन गया क्या? H2O, जो कि है आपका जल। क्या बन गया? जल। और जल हमारे लिए क्या है? जल ही जीवन है, जल है तो कल है। समझ में आई बात? तो अब देखो भाई, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिले एक एक अनुपात में, तब तो बन गया जल। और जल हमारा ही क्या है? जीवन है। जल है तो कल है, मछली जल की रानी है। और वहीं पर अगर हम देखें तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ही जब दोनों के दोनों पूरी तरह से मिल गए, H2O2 बन गया। और ये क्या होता है? ये परऑक्साइड है। क्या है? परऑक्साइड। ठीक है। और जैसे ही परऑक्साइड बना तो परऑक्साइड जो है एक विषैला पदार्थ होता है। तो आपने देखा कि जब H2 और O2 जो थे वो दोनों तत्व मिले, तो जब आपके एक H2O यानी कि ऑक्सीजन का एक तत्व, ऑक्सीजन का एक तत्व और हाइड्रोजन का पूरा का पूरा तत्व, मतलब इसका आधा आप ये कह सकते हैं, ठीक है, इसका आधा एक परमाणु मिला था अल्टीमेटली, ऑक्सीजन खाली O के रूप में मिला, ये रूप में मिला, तब तो आपका बन गया जल। और जल जो है वो हमारा क्या है, इंपॉर्टेंट एक पदार्थ है। वहीं पर जब आपका ये ऑक्सीजन पूरा का पूरा तत्व मिल गया, तो जब आधा तत्व मिला तब तो जल बना, पूरा तत्व मिलते ही बन गया परऑक्साइड, जो कि एक विषैला पदार्थ है। ये क्या है? हाइड्रोजन परऑक्साइड है। ऑक्सीजन जब H2O2 है तो यहाँ पर क्या होगा, ये इस प्रकार से जुड़ेगा, ऑक्सीजन ऑक्सीजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन। ये जो बुक लाइक स्ट्रक्चर होता है ये आपका परऑक्साइड कहलाता है। तो ये क्या है? विषैला पदार्थ है, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, मिश्रण की बात करते हैं अब। तो मिश्रण क्या होता है? दो या दो से अधिक तत्वों या यौगिकों का या दो से अधिक अनिश्चित अनुपात के अंदर। क्या? तो देखो, जब दो या दो से अधिक तत्व या फिर कोई यौगिक अनिश्चित अनुपात के अंदर मिलते हैं, यानी कोई फिक्स अनुपात नहीं होता है। कैसे सर अनुपात? मुझे पता है आपकी डाउट आ सकता है, अभी क्लियर हो जाएगा, देखना। तो अनिश्चित अनुपात में मिलते हैं तब बनने वाला जो पदार्थ है वो आपका मिश्रण कहलाता है, ठीक है। और क्रिया कारकों के जो गुणधर्म है वो मिश्रण के अंदर उपस्थित रहेंगे। कैसे? देखिए, एक हमारे पास में है दूध, उस दूध के अंदर आपने एच टू ओ पानी मिलाया तो भी क्या रहेगा, वो दूध ही तो रहता है, कोई नया पदार्थ बनता है क्या? वहीं पर हमने पीछे क्या देखा था कि कार्बन और ऑक्सीजन मिला, क्या बन गया? कार्बन डाइऑक्साइड। और वहीं पर हमने देखा था कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तो एच टू ओ बन रहा था। वहीं पर जब वापस से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिले तब बन गया था एच टू ओ टू। अनुपात कैसे वो देखो, दूध और एच टू ओ है ना, तो दूध के अंदर आप एच टू ओ यानी दूध के अंदर आप जल कितना भी मिलाओ दूध तो दूध ही रहेगा। हम अल्टीमेटली पानी वाला दूध कह देंगे, लेकिन कहेंगे तो क्या, दूध ही कहेंगे। समझ में आई बात? और वो व्हाइट ही होगा। फिर ये आपके अनिश्चित है क्योंकि इसमें जल कितना भी आप मिला सकते हो, तो ये अनुपात क्या कहलाता है, मिश्रण कहलाएगा भाई। जो दूध के अंदर पानी मिलाने से बना हुआ वो मिश्रण है। लेकिन जब बात करें हम ये वाली कि हाइड्रोजन और आधा ऑक्सीजन जब जुड़ेगा तब तो बनता है जल, तो ये फिक्स अनुपात है ना कि आधा अगर ऑक्सीजन होगा तब तो बनेगा जल, और अगर पूरा ऑक्सीजन चला गया, पूरा का पूरा ऑक्सीजन तत्व आ गया तो बन जाएगा विषैला पदार्थ हाइड्रोजन परऑक्साइड। समझ आई बात? तो ये जो इनके मिलने का रेशियो होता है वो एक फिक्स रेशियो होगा, तब तो आप यौगिक कहेंगे, और अगर वो रेशियो फिक्स नहीं है तो आप इसे मिश्रण कह देंगे, ठीक है। मिश्रण का मतलब आप कैसे भी मिक्सर कर दीजिए, ठीक है। जैसे आप घर पे अगर फ्रूट वगैरह बना रहे हैं तो क्या माप के करते हैं क्या कि एक केला जो है आधा इतना लेना चाहिए, एग्जैक्ट आधा करना है? नहीं, मिक्स कर देते ना कैसे भी, तो बस वही है, ठीक है। चलो ये आप नोट डाउन कर लीजिएगा अगर चेक करना चाहे तो, ठीक है। चलो फिर बात आ जाती है हमारे पास में किसकी, तो उत्क्रमणीय परिवर्तन की। किसकी बात आती है? उत्क्रमणीय परिवर्तन। उत्क्रमणीय परिवर्तन क्या होता है? उत्क्रमणीय परिवर्तन जो है वो परिवर्तन है जो विपरीत दिशा में भी संभव हो। अब विपरीत दिशा में भी संभव हो, इसका मतलब यह है कि अगर आपने क्या करा, मान लो ए और बी को मिलाया और बन गया आपके सी, ठीक है। लेकिन आपने वापस से सी को जो है तोड़ा तो वापस क्या ए प्लस बी बनता है। अगर ए प्लस बी बनेगा तो तो उसे कहेंगे उत्क्रमणीय परिवर्तन। ये हमारे अभी रासायनिक और भौतिक परिवर्तन का एक अच्छा जो है बेसिक कॉन्सेप्ट बनने वाला है, इसलिए याद रखिएगा। तो उत्क्रमणीय परिवर्तन का मतलब है कि अगर आपने दो तत्वों को मिलाया तब बना नया एक यौगिक, और उस यौगिक को वापस तोड़े तो वापस से अगर दो नए तत्व जो थे वो के वो आ जाए तब तो आप कहेंगे उत्क्रमणीय, और अदरवाइज आप उसे कहेंगे अनुत्क्रमणीय, ठीक है। ये जो उत्क्रमणीय परिवर्तन होते हैं वो अस्थायी होते हैं, पूर्णतः कैसे होते हैं, अस्थायी होते हैं, परमानेंट नहीं होते हैं, नॉन परमानेंट होते हैं, ठीक है। अस्थायी होते हैं, कभी भी चेंज हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि भाई देखो ए से बी, ए और बी को जोड़कर सी बनाया, अगर परमानेंट होता तो वो सी ही रहता, ये अस्थायी है, परमानेंट नहीं है, इसीलिए तो वापस सी से क्या बन सकता है, ए प्लस बी बन सकता है। फिर देखो अनुत्क्रमणीय परिवर्तन, तो वे परिवर्तन जो विपरीत दिशा में संभव नहीं हो, ठीक है। तो आपका अभी अपन आगे इनके एग्जाम्पल देखेंगे अभिक्रियाओं के। जैसे कागज है, कागज को आपने जला दिया तो जलाने के बाद में जो राख है उसको आप कुछ भी कर लो लेकिन वापस से कागज नहीं बन सकता। तो ये आपका कैसा एग्जाम्पल है, अनुत्क्रमणीय परिवर्तन का। समझ में आई बात? ऐसे ही आपने दूध के अंदर थोड़ा सा दही डाल के जमा दिया और वो दही बन गया, तो आप दही से फिर कुछ भी कर लो, कितना भी अभिक्रियाएं करवा लो, वापस दूध नहीं बनेगा, तो वो क्या कहलाएगा, अनुत्क्रमणीय कहलाएगा, ठीक है। फिर देखो तो अनुत्क्रमणीय कैसा होगा, स्थायी होगा। क्यों? क्योंकि दही बन गया मतलब बन गया, वो स्थायी रूप से बन चुका है, ठीक है। फिर देखिए अब हमारे जो हमारे syllabus में दे रखा है वो बात आ जाती है, भौतिक परिवर्तन। तो भौतिक परिवर्तन क्या होता है देखिएगा, पदार्थ के आकार, आमाप, रंग, अवस्था, घनत्व, द्रव्यमान और क्वथनांक, ये सब याद रखना कि पदार्थ के आकार में पहला पॉइंट आकार में, दूसरा आमाप में, तीसरा उसके रंग में, चौथा उसके अवस्था में, पांचवा उसके घनत्व में, छठा उसके द्रव्यमान में, सातवां उसके क्वथनांक में। इन सात क्वांटिटीज के अंदर आकार, आमाप, रंग, अवस्था, घनत्व, द्रव्यमान, क्वथनांक, इनमें से अगर कोई भी गुण परिवर्तित होगा तो आप उसे कहेंगे भौतिक परिवर्तन। क्या कहेंगे? भौतिक परिवर्तन कहते हैं। समझ में आ गई बात? तो भौतिक परिवर्तन किसमें आते हैं ये सीधा सीधा पूछा जा सकता है। अभी आप पीछे क्वेश्चन देखेंगे तब।
तो भौतिक परिवर्तन आकार, आमाप, रंग, अवस्था, घनत्व, द्रव्यमान, क्वथनांक, इनमें से अगर परिवर्तन होगा तो वो फिर अवस्था आपकी जो है क्या कहलाएगी, भौतिक परिवर्तन कहलाएगा। ठीक है, नोट डाउन कर लीजिए एक बार। नेक्स्ट है, फिर देखो अब भौतिक परिवर्तन में तो इसमें पदार्थ का रासायनिक जो संगठन है, क्या केमिकल कॉम्बिनेशन जो होता है वो आपका अपरिवर्तित रहता है। तो जो आपकी भौतिक परिवर्तन की बात की जाए तो भौतिक परिवर्तन किस किस में होगा वो सात पॉइंट याद रखने हैं। उसके बाद में क्या इसमें केमिकल कंपोजिशन में कोई चेंज आएगा? नहीं, केमिकल कंपोजिशन में कोई परिवर्तन नहीं आता है। ये सामान्यतः, ठीक है, कैसे होते हैं, उत्क्रमणीय होते हैं। भौतिक परिवर्तन जो होते हैं वो उत्क्रमणीय होते हैं, यानी अगर एक बार आपने परिवर्तन कर दिया तो आप वापस से कोई रिएक्शन वगैरह के माध्यम से क्या कर पाएंगे, प्राप्त कर पाएंगे पदार्थ को। तो वो कैसे होते हैं, उत्क्रमणीय होते हैं। उष्मीय प्रसार जो है वो एक भौतिक परिवर्तन कहलाता है। तो उष्मीय प्रसार, उष्मा के कारण जो प्रसार होता है, है ना, कोई भी वस्तु है उसको अगर आपने उष्मा देकर के उसको प्रसारित किया, एक्सपेंड किया, तो वो आपका परिवर्तन भौतिक परिवर्तन का उदाहरण कहलाएगा। जैसे कि गर्म पानी आपने डाला तो उससे क्या होगा, कांच जो है वो चटक जाएगा। तो ये एक एग्जाम्पल किसका हो गया, भौतिक परिवर्तन का उदाहरण हो गया। इसके बाद में अगर आपने कोई छानने की अभिक्रिया करी, आसवन विधि अपनाई, संघनन विधि अपनाई, वाष्पीकरण किया या निथारने का प्रोसेस किया, तो इन सभी प्रक्रमों से उत्क्रम किया जा सकता है और इसीलिए ये सभी प्रक्रियाएं आपके भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? भौतिक परिवर्तन का। कौन कौन? छानना, निथारना, आसवन, संघनन, ये सभी अभिक्रियाएं, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट हमारे पास में आ जाता है कि हमारी पदार्थों की अवस्था में परिवर्तन। देखिए पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन यानी ठोस, द्रव, गैस में परिवर्तन जो है वो अवस्था परिवर्तन कहलाता है। अब अवस्था परिवर्तन एक भौतिक परिवर्तन कहलाएगा और कैसे होता है देखिए, ये रहा हमारे पास मान लो बर्फ, क्या है बर्फ, और बर्फ एच टू ओ अगर है तो वो क्या कहलाएगा आपका, ठोस अवस्था में है। उस ठोस अवस्था को अगर हमने पिघलाया तो क्या बनेगा, जल एच टू ओ बन जाएगा, जो कि एक द्रव अवस्था होगी। फिर इस जल को अगर आपने वाष्पीकरण किया तो बन जाएगा वाष्प एच टू ओ, जो कि एक गैस का उदाहरण है। लेकिन अगर आपने इसी गैस का क्या करवा दिया, वापस से संघनित करवा दिया, तो ये आपके ठोस बन जाएगा। समझ में आई बात? ठोस अगर आपने जो है, सॉरी, ऊर्ध्वपातन करवा दिया तो वापस से क्या बन जाएगा? ठोस, और ठोस का ऊर्ध्वपातन कराने पर गैस। लेकिन गैस का अगर आपने संघनन करवाया तो द्रव बनेगा, द्रव को आपने जमा दिया तो वापस से ठोस बन जाएगा। तो ये ठोस, द्रव और गैस तीनों ही अवस्थाओं में जो ये परिवर्तन है, भाई एक अवस्था से दूसरी अवस्था, दूसरी अवस्था से वापस पहली अवस्था में आ जाना, ये पूरा परिवर्तन क्या कहलाता है? पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन कहलाएगा। और पदार्थ की अवस्था में जो परिवर्तन अगर हो रहा है तो वो एक भौतिक परिवर्तन यानी फिजिकल चेंज का उदाहरण है। ठीक है, नोट डाउन कर लीजिए। फिर देखिए ऊर्ध्वपातन सब्लिमेशन क्या होता है। तो अभी अपन ने पीछे एक बार देखा सब्लिमेशन, गैस से ठोस बनना, ठोस से गैस बनना, तो कपूर है, नौसादर है, ये इसी के एग्जाम्पल है। होता क्या है बेसिकली, यदि कोई आपके पास में पदार्थ है वो ठोस से सीधे ही क्या हो, गैस अवस्था में आ जाए, यानी बीच में द्रव अवस्था नहीं आए और गैस से ही सीधे ठोस अवस्था में आ जाए, तो ऐसे पदार्थों को हम क्या कहते हैं, इस प्रक्रिया को तो ऊर्ध्वपातन कहेंगे। और ऐसे जो पदार्थ हैं जो गैस से सीधा ठोस में और ठोस से सीधा गैस में परिवर्तित हो जाते हैं उनको ऊर्ध्वपातज कहते हैं। इनके उदाहरण कौन कौन से हैं, तो हमारा आयोडीन, कपूर, नौसादर जिसे अपन एन एच फोर सी एल कहेंगे, शुष्क बर्फ ड्राई आइस जिसे आप सी ओ टू कहेंगे, ये भैया बात क्यों रहा है, खड़ा रहे, ठीक है, सी ओ टू और नेफ्थेलिन। ये सभी एग्जाम्पल किसके हैं, ये सभी एग्जाम्पल है ऊर्ध्वपातज पदार्थों के। तो याद कर लीजिएगा कौन कौन से हैं, आयोडीन, कपूर, नौसादर जिसे आप एन एच फोर सी एल कहेंगे, अमोनियम क्लोराइड, और ड्राई आइस शुष्क बर्फ जिसे आप सी ओ टू कहेंगे, और फिर एक आपका नेफ्थेलिन। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखिए, अब भौतिक परिवर्तन के ये आठ दस उदाहरण है जो आपको सीधे सीधे याद होने चाहिए, क्योंकि अभी तक आपने जो समझा है वो आपके कॉन्सेप्ट है, वो आपको समझने का प्रोसेस था, लेकिन वो मान लीजिए आपके समझ में नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना पड़ेगा, फिर रट्टाफिकेशन तो करना ही पड़ेगा। और रट्टाफिकेशन करने के लिए क्या करोगे, सीधे सीधे याद कर लो। क्या याद रखोगे उदाहरण में, सबसे पहला भौतिक परिवर्तन सोने का पिघलना। अब यहाँ पर सोने का पिघलना लिखा है ना, तो कोई भी धातु हो सभी का पिघलना जो है वो एक आपका भौतिक परिवर्तन ही कहलाता है। पर्टिकुलर सोना ही कोई पिघलेगा तो नहीं, चांदी भी पिघल रही है तो वो भी, प्लेटिनम पिघल रहा है तब भी, लोहा पिघल रहा है तब भी, वो एक क्या है, भौतिक परिवर्तन ही है। दूसरा, चौक का टूटना। चौक का टूटना एक क्या है, भौतिक परिवर्तन है। तो इसी प्रकार से किसी भी पदार्थ का टूटना, जैसे कि कांच का चटकना या किसी प्लास्टिक की बॉल का फूट जाना, ये सभी भौतिक परिवर्तन के ही उदाहरण है। ठीक है, तो आपको वर्ड्स पकड़ लेने हैं। पिघलना वर्ड आएगा भौतिक परिवर्तन, टूटना शब्द आएगा भौतिक परिवर्तन, नमक या शक्कर का पानी में घुलना, तो घुलना शब्द आते ही आप समझ जाना भौतिक परिवर्तन है, क्योंकि जरूरी नहीं है कि नमक या शक्कर को ही वो घोलेगा, उसकी इच्छा कर गई तो वो जो है क्या घोल देगा, मिर्ची को घोल देगा, उसकी इच्छा कर गई हल्दी को घोल देगा, तो किसी को भी घोलो, घोलने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। आखिर में तो क्या होगा भाई, खरबूजे को चाकू पे रखो चाहे चाकू को खरबूजे पर, कटेगा कौन, खरबूजा। वैसे ही घोलना तो किसको है, पानी के अंदर ही घुलना है जाकर के, कोई भी पदार्थ को घोलो, ठीक है। तो घोलने का भी एक भौतिक परिवर्तन है। बल्ब का प्रकाशित होना, बल्ब जो है चालू हो जाना, तो ये सब एक भौतिक परिवर्तन है। ब्लेड को जो है ज्वाला पर अगर आपने गर्म करा तो गर्म करने पर वो ब्लैक हो जाती है, आपने देखा होगा अक्सर ब्लेड आप जो सेविंग करते हैं ना, मैं तो दाढ़ी वाड़ी बढ़ा के रखी हुई है, तो ये जो आपका क्या कहलाएगा, भौतिक परिवर्तन कहलाएगा। जल से वाष्प बनना, तो कोई भी चीज अगर बन रही है, जल से वाष्प बन रहा है, वाष्प से जल बन रहा है, ये सब क्या है, भौतिक परिवर्तन है। लोहे को जो है आपके चुंबक में बदलने का जो प्रोसेस होता है वो भी आपका क्या कहलाता है, भौतिक परिवर्तन। कागज को काटना, तो अब किसी भी चीज को आप काटो, चाहे अखबार को काटो, कागज को काटो, है ना, कॉपी को काटो, पेड़ को काटो, ये सब किसके एग्जाम्पल है, ये सभी भौतिक परिवर्तन के उदाहरण है। रबड़ को खींचना आपका भौतिक परिवर्तन है। क्रिस्टलीकरण की अभिक्रिया भौतिक परिवर्तन है। क्रिस्टलीकरण का मतलब क्या होता है, छोटे छोटे कोई पदार्थ है उसको इतना गर्म करके एकदम छोटे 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 टुकड़ों में तोड़ देना, क्रिस्टल कर देना उसका, वो क्रिस्टलीकरण कहलाता है। वो सभी भौतिक परिवर्तन के उदाहरण है। तो ये भौतिक परिवर्तन के जो उदाहरण है वो आपसे सीधे सीधे एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं, ठीक है। चलो फिर क्रिस्टलीकरण आ गया, लो देखो यहाँ लिखा हुआ है स्पष्ट क्या होता है। तो क्रिस्टलीकरण का मतलब है किसी पदार्थ के विलयन से उसके शुद्ध तथा बड़े आकार के क्रिस्टल प्राप्त करने की जो प्रक्रिया है वही आपका क्रिस्टलीकरण कहलाएगी। तो भाई कोई भी आपके पास विलयन है उसमें से क्या करा, मैंने अभी बताया ना, छोटे छोटे टुकड़े टुकड़े प्राप्त कर लेना, वही आपका क्रिस्टलीकरण है। फिर रासायनिक परिवर्तन, केमिकल चेंजेस, केमिकल चेंजेस में आ जाएगा। तो इसमें क्या होगा, एक या एक से अधिक नए जो है पदार्थ बनते हैं। तो रासायनिक परिवर्तन यानी कि केमिकल चेंज के अंदर क्या होगा कि नया पदार्थ बन करके आएगा, कोई न्यू जो है आपके पास में क्या आने वाला है, सब्सटेंस आने वाला है, नया पदार्थ बनकर आने वाला है। कैसे आएगा, क्या होता है, रिएक्शन, उदाहरण सब देखेंगे।
सबसे पहले रासायनिक परिवर्तन स्थायी होते हैं और अनुत्क्रमणीय होते हैं, ठीक है, क्योंकि अगर एक बार कोई पदार्थ बन गया, जैसे कि आपने क्या करा कि मान लो शक्कर ली और नमक लिया और मिला दिया, तो फिर बाद में आप चाह कर भी जो है नमक को अलग नहीं कर सकते शक्कर से, समझ में आई बात? ऐसे फिर इस परिवर्तन को रासायनिक अभिक्रिया भी कहते हैं। पदार्थ के रासायनिक गुणों में क्या होगा, परिवर्तन होगा, यौगिकों का निर्माण होता है इसके अंदर, ये ध्यान रखना। ऑक्सीकरण और अपचयन की अभिक्रियाएं भी रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण होती है। किसी भी चीज का टूटना या काटना तो भौतिक परिवर्तन है, लेकिन अगर किसी चीज को जलाया जा रहा है, जलना, दहन हो रहा है, तो वो एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। अभिक्रिया में नए उत्पाद बनने के अतिरिक्त जो है इसमें क्या रहते हैं, चांसेस रहते हैं। तो अगर कोई भी अभिक्रिया है तो उसमें नया पदार्थ बनेगा तो उसे क्या कहेंगे, रासायनिक परिवर्तन कहेंगे। और उसके साथ साथ उष्मा भी कई बार जो है रिलीज होती है, या उष्मा रिलीज नहीं होगी तो कुछ अन्य घटनाएं भी हो सकती है। अब वो कौन कौन सी घटनाएं होगी वो देख लीजिए भाई। अन्य पदार्थ तो बनेगा ही, पदार्थ के साथ साथ में कई बार कई अलग अलग घटनाएं भी होती है, जैसे उष्मा रिलीज हो जाएगी, या प्रकाश हो जाएगा उत्पन्न, या पराबैंगनी किरणें उत्पन्न होगी, या अवशोषित हो जाएगी, या ध्वनि उत्पन्न होगी। जैसे आप जो है अगर सोडियम को पानी के अंदर डाल देते हैं तो वो पहले तो घूमता है पट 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 गोल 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 एकदम फास्ट, और फिर एकदम से फटेगा तो आवाज आई, तो ध्वनि भी उत्पन्न हो सकती है। ये भी एक क्या रासायनिक परिवर्तन का साइन होता है। गंध में परिवर्तन हो सकता है, ठीक है, रंग में परिवर्तन हो सकता है, गैस बन सकती है। ये सभी उदाहरण है किसके, तो आपके रासायनिक परिवर्तन को समझने के या रासायनिक परिवर्तन को पहचानने के। क्लियर। अब देखिए रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण, तो दूध का दही में बदल जाना, लोहे पर जंग लगना, ये बहुत इंपॉर्टेंट उदाहरण है। अभी मैं इसके ऊपर आगे डिस्कस कर रहा हूं। इस पर बेस्ड स्टेनोग्राफर का अभी जो पेपर हुआ आपका पांच तारीख को, उसके अंदर पांच तारीख आज ही है भाई, आज जो पेपर हुआ ना उसकी बात कर रहा हूं। तो लोहे पर जंग लगना उसी का उदाहरण है, ठीक है। किसी पदार्थ का जलना इसी का उदाहरण है। भोजन का सड़ना रासायनिक परिवर्तन का ही उदाहरण है। फिर पटाखों का जलना, प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया, भोजन का पाचन हो जाना, ये सभी अभिक्रियाएं क्या है, रासायनिक परिवर्तन के गुणधर्म है। फिर देखिए लोहे पर जंग लगना, अब स्पेसिफिक इस पूरी प्रोसेस के बारे में अपन समझेंगे क्योंकि इस पर आधारित क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। लोहे पर जंग लगना, लोहे पर जंग लगता कब है? सबसे पहले जब लोहा जल और आर्द्रता दोनों के सीधे सीधे संपर्क में आता है तब। तो सबसे पहली कंडीशन है कि यहाँ पर कब आएगा, तो लोहे को जब आर्द्र वातावरण में रखा जाता है तब। और इसके लिए जरूरी क्या है, तो हवा और जल दोनों, है ना, क्या हवा और साथ ही साथ जल दोनों होंगे तो ही आपके वस्तु के ऊपर क्या होगा, क्या होगा, जंग लगेगा। केवल एक के वजह से कभी जंग नहीं लगता है, ठीक है, ये ध्यान रखना पहला चीज। तो दूसरा, जंग जो होता है वो लोहा नहीं होता है। ये पूछा जाता है कि जो लोहा है वो आपका जंग से अगर ग्रसित है या जंग लगा हुआ है तो बताइए कि उसमें लोहे की मात्रा बढ़ गई या घट गई, तो आपको कुछ भी जवाब नहीं देना है, कोई नहीं होता, ना बढ़ता है ना घटता है। क्यों? क्योंकि जंग तो लोहा होता ही नहीं है। अभिक्रिया क्या होती है, ये रहा आयरन, ऑक्सीजन और H2O दोनों के उपस्थिति में जब आयरन की अभिक्रिया होती है तो आयरन ऑक्साइड बनता है Fe2O3। क्या बनता है, Fe2O3। तो जंग का फॉर्मूला पूछ लिया जाता है, Fe2O3 होता है, आयरन ऑक्साइड पढ़ते हैं। और अगर हम चाहते हैं कि कोई वस्तु जो है जंग से बचे, इस पर आधारित क्वेश्चन, यही क्वेश्चन पूछा है, जंग से बचने के लिए कौन सा जो है प्रोसेस किया जाता है। और एक ये पूछा कि निम्नलिखित में से जंग से बचने के लिए आप लोहे पर क्या-क्या प्रोसेस कर सकते हैं, दो क्वेश्चन थे। तो जंग से बचाने के लिए लोहे पर हम पेंट कर सकते हैं, ग्रीस लगा सकते हैं, जस्ता यानी कि जिंक का जो है लेपन कर सकते हैं, क्रोमियम की परत चढ़ा सकते हैं, ठीक है। और जो आपका जिंक है उसकी परत चढ़ाने को अपन कहते हैं यशद लेपन या गैल्वेनाइजेशन या गल्वनीकृत, या आपके वर्ड आया था गल्वनीकृत, ठीक है। तो लोहे पर जिंक की जो परत चढ़ाना होता है उसी को हम कहते हैं गैल्वेनाइजेशन या फिर यशद लेपन। और इससे क्या होता है, तो जो लोहे की वस्तु है वो जंग से बचती है। अगर आप चाहते हैं कि भाई जिंक के अलावा कुछ करो तो आप उसको पेंट कर सकते हैं, ग्रीस लगा सकते हैं, क्रोमियम का जो है लेप कर सकते हैं, ठीक है। फिर देखिए एक और, कटा हुआ अगर सेब है तो वो जैसे ही वायु में संपर्क में आता है तो वो कटी हुई सेब आयरन ऑक्साइड Fe2O3 के कारण ही क्या होती है, भूरे कलर की हो जाती है। आपको पता ही है कि एप्पल के अंदर क्या होता है, आयरन पाया जाता है। अब आयरन है, लोहा है, तो वो जैसे ही वायु के संपर्क में आया, और पानी तो है ही सेब में, तो पानी और वायु के संपर्क में आते ही वो क्या हो जाता है, जंग बनाना शुरू कर देता है, इसलिए भूरी परत जमती है।
ठीक है, फिर देखिए मेहंदी में क्यूनॉन, नेप्थाक्यूनॉन और लासोन जैसे प्रमुख रासायनिक यौगिक होते हैं। लासोन स्वयं जो है आपका क्या होता है, रंगहीन होता है, लेकिन ये जैसे ही वायु या फिर सूर्य के प्रकाश के संपर्क में आता है तो उसकी वजह से लाल रंग जो है वो हाथों पर आ जाता है। तो ये याद रखना है कि मेहंदी के अंदर कौन कौन से पदार्थ होते हैं। तो मेहंदी में कौन कौन से पदार्थ होते हैं, क्यूनॉन, नेप्थाक्यूनॉन और लासोन। जिसमें लासोन जो है खुद के पास कोई कलर नहीं होता, लेकिन जैसे ही वो वायु और सूर्य के संपर्क में आएगा तो फिर जो है वो क्या हो जाएगा, लाल रंग का पदार्थ बना देगा, हाथों पर पूरा लाल लाल कर देगा। कार्बन डाइऑक्साइड और जब कार्बन हाइड्रोक्साइड यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी चूने का पानी दोनों अभिक्रिया करते हैं तो कैल्शियम कार्बोनेट बनता है। ये अभिक्रिया भी आपको याद रखनी है कि कार्बन डाइऑक्साइड CO2 और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी CaOH whole twice दोनों जब अभिक्रिया करते हैं तो बनता है कैल्शियम कार्बोनेट। क्या बनता है, कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3। इसके बाद में फलों का पकना, ठीक है, अंगूरों का किण्वन होना, कॉपर सल्फेट और आयरन का मिलकर आयरन सल्फेट और कॉपर को अलग कर देना, फिर सिरका जिसे अपन एसिटिक अम्ल कहते हैं CH3COOH और खाने का soda sodium hydrogen carbonate NaHCO3, इन दोनों का मिलकर के जो है CO2 का रिलीज होना और अन्य अभिक्रिया इसके साथ होती है। फिर अमोनियम हाइड्रोक्साइड का और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को मिलाने पर अमोनियम क्लोराइड, क्या अमोनियम क्लोराइड यानी NH4Cl नौसादर जो बनता है उसकी वजह से सफेद धुएं का निकलना, ये सभी क्या कहलाते हैं, रासायनिक परिवर्तन कहलाते हैं। समझ में आ गई बात, क्लियर है? चलिए, तो ये सब आपने जो है अच्छे से देख लिया होगा। अब इसमें अपनी जो है क्वेश्चन सीरीज शुरू हो जाती है। पहला क्वेश्चन है, ये सभी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आए हुए हैं। क्या पूछा जा रहा है, निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन है? तो मैंने आपको पहले ही बताया है, पिघलना, काटना, जलना, ये शब्द आ जाएंगे तो आप समझ जाना भौतिक परिवर्तन है। तो देखो, भोजन का पकना, जल में चीनी का घुलना, दूध का फट जाना, रसोई गैस का बनना। बताइए भौतिक परिवर्तन कौन सा है? देखो, दूध का फट जाना, दूध कब फटता है? जब उसके अंदर थोड़ा सा जो है आपके लैक्टिक जो लैक्टिक बेसी लैक्टिक एसिड होता है वो बढ़ता है, ठीक है। तो इसका मतलब वो तो हो नहीं सकता, ये तो रासायनिक परिवर्तन है। भोजन का पकना एक रासायनिक अभिक्रिया है और रसोई गैस का भी बनना एक रासायनिक अभिक्रिया है। लेकिन अगर जल के अंदर आपने चीनी को घोल दिया है तो घुलने का प्रोसेस तो क्या होता है, क्या होता है बताओ, है? घुलने का प्रोसेस आपका क्या होता है, भौतिक परिवर्तन होता है। ऑप्शन नंबर थर्ड आपका आंसर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन जो है आपके पुलिस कांस्टेबल 2005 का जो पेपर था उसके अंदर आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? तो प्रिज्म से गुजरने पर श्वेत प्रकाश का सात रंगों में विभक्त होना, सब्जियों को पकाने पर उनका मुलायम हो जाना, नमक का पानी में घुलना, सानी हुई मिट्टी का सूखने पर भंगुर हो जाना। बताइए इसमें से रासायनिक परिवर्तन कौन सा है? तो बिल्कुल सही बात है। देखिए भाई, प्रिज्म से अगर श्वेत प्रकाश गुजर रहा है तो वो तो क्या होगा, श्वेत प्रकाश गया इधर सात भागों में टूटेगा, वापस आपने अगर प्रिज्म लगा दिया तो वो सात भाग मिलकर एक वापस व्हाइट कलर आ जाएगा, उल्टा प्रिज्म लगाओगे तो, तो ये तो आपका हो ही नहीं सकता, ठीक है। हालांकि ये उल्टा प्रिज्म और सीधे प्रिज्म का क्वेश्चन भी आपके सीईटी के अंदर तो आ चुका है। फिर देखो, सब्जियों को पकाएंगे तो उनका मुलायम हो जाना, जैसे कि आपके टमाटर है, है ना, दूधी है, आलू है, ये सब क्या हो जाते हैं, एकदम मुलायम हो जाते हैं ना। वो क्यों होते हैं? क्योंकि उसमें रासायनिक परिवर्तन हो जाता है। तो सब्जियों को पकाने पर उनका मुलायम हो जाना, नमक का पानी में घुलना, घुलना यानी भौतिक परिवर्तन। फिर मिट्टी का सूखने पर भंगुर हो जाना, वो तो सूखने पर क्या होगा, पानी चला गया है, वापस पानी डाल दो, वापस से सानी वो जो है मिक्स हो जाएगी, तो ये क्या है, भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है। इसके बाद देखिए, निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है? वर्ड सुन लो, नहीं है। तो कागज का जलना भौतिक परिवर्तन ही तो है भैया। ये लो, कोयले का जलना एक रासायनिक अभिक्रिया है। क्यों? क्योंकि कोयला यानी कि कार्बन, और कार्बन का जलना यानी कि ऑक्सीजन जुड़ेगा तो क्या बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा। तो ये एक रासायनिक परिवर्तन है, ठीक है, ये ध्यान रखना। पानी का वाष्प में बदलना, ठीक है, और भोज्य पदार्थों का पचना, ये सभी किसके उदाहरण है? तो ये सभी आपके किसके उदाहरण हैं, बताइए जल्दी से, अभी जस्ट समझाया है। तो कागज का जलना है ना, ये सभी क्या है आपके रासायनिक परिवर्तन नहीं है, ये पूछा है, मतलब भौतिक परिवर्तन ढूंढना है हमें। तो ये भौतिक परिवर्तन नहीं है, रासायनिक परिवर्तन है, ये रासायनिक परिवर्तन है, ये रासायनिक परिवर्तन है। तो सी ऑप्शन, पानी का वाष्प में बदलना, किसी भी पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन को हम क्या कहते हैं, भौतिक परिवर्तन कहते हैं। पीछे पूरा डायग्राम से तो समझा चुका हूं। नेक्स्ट देखिए, रासायनिक रूप से जंग होता है। जंग कब लगता है? जब आपका ऑक्सीजन और साथ में H2O यानी हवा, सॉरी हवा है ना, ऑक्सीजन खाली नहीं, हवा पूरी, हवा और H2O मिलते हैं तब लगता है। और कौन सा क्या होता है ये? तो ये होता है Fe2O3, iron oxide, option number C, ठीक है। आयरन क्लोराइड नहीं होता है, FeCl2 नहीं होता भाई, आयरन सल्फेट यानी Fe2SO4, iron oxide Fe2O3, और धूल का मिश्रण तो होता ही नहीं है, ठीक है। चलो एंजाइम क्या होते हैं बताइए। तो एंजाइम जो है आप लोगों को पता होगा, अम्ल तो होता नहीं है क्योंकि एंजाइम जो है एक अलग चीज है, तो ये तो एंजाइम तो है नहीं, पाचन नहीं है, प्रोटीन नहीं है, ये एक जैव उत्प्रेरक होते हैं यानी बायो कैटलिस्ट होते हैं। क्या होते हैं? बायो कैटलिस्ट होते हैं। कैटलिस्ट जो है आपके syllabus में है उत्प्रेरक, तो उसी का एक क्वेश्चन है कि एंजाइम क्या होते हैं, जैव उत्प्रेरक होते हैं, बायो कैटलिस्ट होते हैं। विशुद्ध कार्बन के जलने से प्राप्त होती है यह क्रिया है। तो देखो भाई, ये हालांकि ऑक्सीकरण और अपचयन अभिक्रियाओं से संबंधित क्वेश्चन है, ठीक है। हालांकि अपन इसको अपन अगली क्लास के अंदर पूरा करने वाले हैं, लेकिन अभी जो अब हमारे पास में ये क्वेश्चन आ ही चुका है तो हम इसको कर ही देते हैं। तो देखिए, विशुद्ध कार्बन के जलने का, विशुद्ध कार्बन यानी ऑक्सीजन जुड़ेगा और कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा। अब देखो तो यहाँ पर जो है हमारे को पता है कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ गई यानी ऑक्सीकरण हो गया, और ऑक्सीजन की यहाँ पर कमी हो गई, इसलिए ये क्या हो जाएगा, अपचयन भी हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि क्या हो जाएगा, ये दोनों ही अभिक्रियाएं हैं, यानी ये जो है आपका क्या है, ऑक्सीकरण भी है और अपचयन भी है, दोनों ही है, ठीक है। ऑक्सीकरण अपचयन अभिक्रियाओं के बारे में अपन अगली क्लास में पूरा करने वाले हैं, ठीक है। ये एच एम एग्जाम में पूछा गया था 2012 में। फिर देखो, धातुओं में जंग लगना किस प्रकार का अभिक्रिया है, भौतिक या रासायनिक? तो धातुओं में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन है, इसका मतलब रासायनिक अभिक्रिया है। कैसी अभिक्रिया है? रासायनिक अभिक्रिया है, ठीक है। नोट डाउन कर लीजिए ये क्वेश्चंस आप जो है जरूर एक बार देख ले है ना, नोट डाउन कर लीजिएगा, इनको काम आएंगे ये आपके। फिर कहना मत कि सर हमारे को तो पता ही नहीं थे क्वेश्चन आपने। चलो आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन है? तो वायु में मैग्नीशियम के तार का जलना, गर्म करने पर प्लेटिनम तार का चमकना, अम्लीकृत जल का वैद्युत अपघटन होना, कार्बन डाइऑक्साइड को चूने के पानी से गुजारना। पहली बात तो देखो, कार्बन डाइऑक्साइड को चूने के पानी यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से गुजारेंगे तो कैल्शियम कार्बोनेट बनता है और वो एक रासायनिक अभिक्रिया है, तो ये तो कट।
अम्लीकृत जल का वैद्युत अपघटन हो जाना, गर्म करने पर प्लेटिनम तार का चमकना और आपके मैग्नीशियम तार का जलना। जलना अगर मैग्नीशियम तार है, देखो भाई वायु में यानी ऑक्सीजन में, तो ये जलेगा तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनेगा, तो ये भी एक रासायनिक परिवर्तन है। फिर गर्म करने पर जो है आपका प्लेटिनम तार वो है चमकेगा, और जैसे ही आप उसको वैसे ठंडा करेंगे तो क्या होगा, तो आपका जब प्लेटिनम तार को अपन क्या कर रहे हैं, गर्म कर रहे हैं, तो वो चमक रहा है। चमकने का मतलब कि उसके अंदर कुछ ना कुछ रासायनिक परिवर्तन होने वाला है, इसीलिए ये आपका किसका उदाहरण है, सॉरी भौतिक परिवर्तन हो रहा है, यानी ये भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है। और ये क्वेश्चन आपके महिला सुपरवाइजर 2019 का जो पेपर हुआ उसके अंदर पूछा गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन है? तो कागज का फटना भौतिक परिवर्तन, अच्छा है पूछा है, पेड़ को काटना, जल का बर्फ में बनना या दिए गए सभी विकल्प। तो देखो जल का बर्फ में बनना भी है, पेड़ को काटना भी है, कागज का फटना भी है, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है भाई सभी है, देख लो ये सब समझा दिया। फिर लास्ट क्वेश्चन है कि क्रोमिल क्लोराइड में क्रोमियम के ऑक्सीकरण अंक का मान ज्ञात करो। तो ये भैया आपके जो है किसका उदाहरण है, आपके ऑक्सीकरण अपचयन अभिक्रियाओं का है। ऑक्सीकरण अपचयन अभिक्रियाएं अपन अगली क्लास में पढ़ेंगे। आज अपन ने भौतिक और रासायनिक परिवर्तन जो है वो समझ लिया है। इसके क्वेश्चन कैसे आते हैं, बिल्कुल सिंपल आते हैं। आपने एक बार जो है इसको पूरा पढ़ ही रखा था, आज अपने रिवीजन के तौर पर जल्दी से रिवाइज कर लिया है। Thank you.